बेराड थाना शेत अंतर का ताने वाले ग्राम गौंदोली में पारवती नदी के पास जंगली कुटों ने हमला कर राश्ची पक्षी मोड को घायल कर दिया मौके पर मौझूद ग्रामिनों ने मोर को जंगली कुटों से बचाया और इसकी सूचना सब्रेंज आफिस बेराड को दी जिसके बाद मौके पर पहुँचे वनकर्मी लोकेंदर और भूपे ने मोर को कबजे में लेकर उसका बेराड परशूर चिके साले में उपचार कराया फिलाल मोर को वन विभाग ने अपनी संरक्षन में रखा हुआ है दर असल रविवार को गौंदोली गाओं के पास पारवती नदी किनारे पानी पीने के लिए गए राश्टी पक्षी मोर पर जंगली कुटों ने हमला कर उसे घायल कर दिया मौके पर मौजूद गाओं के ही दिलीप और वासुदेव कुश्वा ने मोर को जंगली कुटों के जंगल से मुक्त करा और उसकी सूचना वन विभाग को भी दिफलाल मोर को सब्रेंच बैराड ने उपचार कराने के बाद अपनी अभी रक्षा में रखा हुआ है कि मौज्वलीपदा में एक मौर मीलिये क्या कुछ मामला है सद्या कर दिये गए अवर को उसको मोर को लाकि हम दोख सी ना बेराड केंपस लाइब उसको उफ्चार कराएगा है में अभी स्वच्त